अगर आपको थकान, आलस, कमजोरी पूरे दिन बनी रहती है तो आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त होम रेमेडी लेकर आई हूँ, जिसका सेवन करने से आपको थकान, कमजोरी और आलस सभी दूर हो जाएंगे। अगर शरीर में खून की कमी है, चेहरा डल दिखता है तो उनके लिए रामबाण उपाय है। आज मैं आपको ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊंगी जिसे खाने से आपकी सेहत पर चार चांद लग जाएंगे और आप सोचेंगे इसे मैंने पहले क्यों नहीं खाया। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि ये कौन कौन सी चीज़ें हैं। तो ये चीज़ें हैं chana, mungfali, kishmish, मूंग और badam. तो आइए देख लेते हैं इसको आपको किस तरह से और कितनी मात्रा में लेना है। मैंने यहाँ पर दो बाउल लिए हैं। सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे kishmish. तो यहाँ पर मैंने दस से पंद्रह kishmish ली है, इन्हें हम बाउल में डालेंगे। अब दूसरे बाउल में ये चारों सामग्री ऐड करेंगे। अब इसमें ऐड करेंगे पाँच badam. हम यहाँ पर ले रहे हैं एक छोटा चम्मच कच्ची मूंगफली, एक छोटा चम्मच काला चना लिया है, इसे डाल देंगे, और एक छोटा चम्मच ही लिया है साबुत मूंग। चारों चीज़ों को हमने अलग बाउल में डाल लिया है। अब सभी चीज़ों को अच्छे से वॉश करेंगे। सबसे पहले kishmish को अच्छे से वॉश कर लेते हैं। अब चारों सामग्री को भी अच्छे से वॉश करेंगे। अब दोनों बाउल में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इन्हें रात भर के लिए भीगने के लिए रखेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे से फूल जाएं। रात भर भीगने के बाद सभी चीज़ें अच्छे से फूल गई हैं। तो आइए फ्रेंड्स देख लेते हैं कि इसका सेवन आपको किस तरीके से करना है। kishmish को हमने अच्छे से वॉश करके ओवरनाइट भिगा कर रखा था। देखिए अच्छे से फूल गई हैं। आपको इसे अच्छी तरीके से चबा चबा कर खाना है और इसमें जो पानी है उसे हमें बिल्कुल नहीं फेंकना है। इसका पानी भी हमें साथ में पीना है। इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे शरीर के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होते हैं। आपको इन सभी चीज़ों को अच्छे से चबा चबा कर खाना है। और दूसरे बाउल में जो हमने मूंग, chana, badam और मूंगफली भिगा कर रखी है, इसे भी आपको साथ में अच्छे से चबा चबा कर खाना है और badam का छिलका आपको हटा कर खाना है। साथ में आपको इसका पानी भी पीना है। फ्रेंड्स, इसके कुछ ही दिनों के सेवन से आप अपने शरीर में अच्छा खासा फर्क महसूस करेंगे। आपके शरीर की कमजोरी दूर होने लगेगी, सुस्ती, आलस, थकान दूर हो जाएंगे। आपके चेहरे पर कभी झुर्रियाँ नहीं आएंगी, चेहरा एकदम तरोताज़ा और खिला खिला हो जाएगा। अगर आपको कब्ज की समस्या रहती है तो वो भी दूर हो जाएगी, इम्यूनिटी मजबूत होगी, शरीर में खून की कमी दूर होगी और ब्लड सर्कुलेशन अच्छा हो जाएगा। अगर आपके सिर के बाल झड़ने की समस्या है तो आपके बाल झड़ना भी बंद हो जाएंगे और आपका दिमाग मेमोरी पावर तेज हो जाएगी। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, लेकिन इसके लिए आप इसकी क्वांटिटी कम कर दें। इसके अलावा आप अपने बढ़ते हुए वजन से परेशान हैं और बढ़ते हुए वजन के कारण आपके घुटने कमज़ोर हो रहे हैं, आपकी हड्डियां कमज़ोर हो रही हैं, तो उसमें भी आपको इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। इस नुस्खे का सेवन करने से आपका वजन भी कंट्रोल में रहेगा और आपके शरीर में सुस्ती, आलस, थकान सब गायब हो जाएगा।
और आप अपने आप को एकदम तरोताज़ा और खिला खिला महसूस करेंगे और आपके शरीर में एनर्जी का लेवल बढ़ने लगेगा। जो लोग बहुत ज़्यादा मोटे हैं वो नाश्ते में चबा चबा कर सिर्फ इसको ही खाएं और कुछ भी ना खाएं तो आपका वेट भी धीरे धीरे कम होने लगेगा। सुबह खाली पेट आप इसे चबा चबा कर खाएं तो आपका वेट लॉस भी अच्छे से होगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये होम रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thanks for watching.